Hi friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएँगे चाउमीन की रेसिपी बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल में। तो बस मैंने चाउमीन ले लिए हैं, पानी को गर्म होने के लिए रख दिया है। पानी हमारा बिल्कुल गर्म हो गया है। उसके बाद मैंने जो है चाउमीन निकाला है प्लेट में। सारे चाउमीन को हम इसमें डाल देंगे। अच्छे से हम इसे चम्मच से जो है मिला देंगे ताकि ऊपर नीचे हम कर देंगे चाउमीन को सारे, ताकि वो अच्छे से इक्वल जो है वो कुक हो जाए। तो बस मैंने यहाँ डाल दिया है सारे चाउमीन को पानी में। अब अगर आप इसमें नमक डालना चाहते हैं तो आप नमक डाल दें, नमक के साथ बॉईल कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे बिना नमक के भी बॉईल कर सकते हैं। बस उसके बाद इस हमें जो जो भी हमें वेजिटेबल्स लेना है, सारे वेजिटेबल्स को हम लेकर के फाइन चॉप कर लेंगे। मैंने शिमला मिर्च आधा लिया है, दो छोटे टमाटर है, एक मीडियम साइज़ का प्याज है, एक छोटी सी हरी मिर्च है। उसके बाद जो है हमारा नूडल्स है बिल्कुल। अब हम इसे एक कोई जालीदार बर्तन में निकाल के इसे छान लेंगे। इस तरह से हम इसे छान लेंगे। उसके बाद ऊपर से हम जो है पानी डाल देंगे ताकि जो इसमें इसका जो स्टार्च होता है अच्छे से निकल जाए और ये बिल्कुल खुले खुले दिखे। तो बस इस तरह से हमारा जो है चाउमीन इतना ही कुक किया है, ज़्यादा ओवर कुक ना करें। उसके बाद एक पैन चढ़ाया मैंने गैस पे, थोड़ा सा तेल डाला है। उसके बाद हम इसमें अंडे को, क्योंकि चाउमीन में हम अंडे भी मिलाएँगे, तो बस मैंने यहाँ पे अंडे को ऑयल में डाल दिया है, थोड़ा सा नमक डाल दिया है। इसे अब हम फ्राई कर लेंगे। मैंने दो अंडा लिया था, उसके बाद मैंने एक और अंडा लिया, मैंने तीन अंडा को डाला है। तो इसे अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद इसे हम एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो बस अंडे फ्राई हो गए हैं, अब हम इसे निकाल लेंगे। और सेम पैन में जो है हम इसमें थोड़ा सा और ऑयल डालेंगे, दो बड़ा चम्मच, दो टेबल स्पून। थोड़ा सा गर्म हो जाने देंगे हम। उसके बाद कटे हुए प्याज को इसमें डाल देंगे। चाउमीन तो सभी कोई जानते हैं बनाना, तो बस आप मेरे तरीके से एक बार बनाइए, बहुत ही यम्मी, बहुत ही टेस्टी बनता है, बच्चों को बहुत पसंद आएगी। तो बस मैंने यहाँ पे प्याज को डाल दिया है। अब प्याज को जो है बिल्कुल हल्का सौते करेंगे हम, कलर चेंज नहीं करना है हमें प्याज का। बस उसके बाद जो है ना सारे वेजिटेबल्स को हम इसमें एक साथ डाल देंगे। एक एक करके वेजिटेबल्स हम नहीं डालेंगे, सारे वेजिटेबल्स को हम एक साथ इसमें डाल देंगे। बस उसके बाद थोड़ा सा नमक हम इसमें डालेंगे। नमक जो है मैं यहाँ पे आ, मैंने चाउमीन बॉईल करते वक्त नमक नहीं डाला था, इसीलिए मैं थोड़ा सा ज़्यादा लूँगी ताकि चाउमीन में भी हमारा नमक लग जाए अच्छे से। तो बस इसे हम मिला देंगे अच्छे से और स्लो फ्लेम में जो है हम इसे आधा मिनट करीब इसमें ढक्कन लगाकर हम इसे पकने देंगे।
तो आधा आधा मिनट के बाद मैंने इसका ढक्कन हटाया है। ढक्कन हटाने के बाद जो है हल्का कुक हो गया अच्छे से, आधा सब्ज़ी हमारा गल गया है। क्रंच है इसमें, बिल्कुल भी गला नहीं है कि एकदम से ये गल गया है, इसमें क्रंच अभी भी है। तो मुझे इसी तरह से चाहिए था। और उसके बाद मैं यहाँ पे मैगी मसाला डालूँगी। बहुत ही ईज़िली जो है कोई भी शॉप में मिल जाती है ये, बिल्कुल पाँच रुपए में मिलती है ये मैगी मसाला। तो बस मैंने एक पैकेट इसमें मैगी मसाला को डाल दिया है। इसे हम अच्छे से मिला लेंगे और मिलाने के बाद इसमें हम सारे चाउमीन को डाल देंगे। स्लो फ्लेम में ही आप रखें, बिल्कुल ना मीडियम करें ना हाई करें। उसके बाद जो है सारे चाउमीन को हम इसमें डाल देंगे, अच्छे से हम इसे मिला लेंगे। नॉर्मल चम्मच से जो ये अच्छे नहीं मिल पाते हैं तो बस इस तरह के कांटे वाले जो चम्मच होते हैं उसी से आप इसे अच्छे से मिला लें। उसके बाद जो है यहाँ पे मैंने जो अंडे को फ्राई करके रखा था और सारे अंडे को हम इसमें यहाँ पे मिला देंगे। उसके बाद मैं यहाँ पे विनेगर का यूज़ नहीं करूँगी, मैं यहाँ पे नींबू का यूज़ करूँगी। एक नींबू लूँगी, नींबू को जो है मैं आधा काट के उसका भी आधा यूज़ करूँगी। इससे भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता कि आपने इसमें विनेगर नहीं डाला। अगर विनेगर ना हो आपके पास तो आप नींबू डाल दें इसमें, टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा। उसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे एक चम्मच सोया सॉस डाला है, उसे मिला दिया हल्का सा। उसके बाद मैंने टमाटो केचप लिया है, टमाटो केचप को इसमें हम डाल देंगे। आप अपने हिसाब से ले लें, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मेरे बच्चों को जो है ज़्यादा टमाटो केचप का जो है टेस्ट फ्लेवर अच्छा नहीं लगता है तो मैंने कम डाला है। बस उसके बाद इसे हम अच्छे से मिला देंगे, हमारा स्ट्रीट फ़ूड रेडी है।